ना। तो भाई कुछ स्टॉक्स का जो अभी आपको dividend या बायबैक, कैशबैक, Bonus वगैरह कुछ मिलने वाला है, तो वो अभी 16 से आपको आज जैसे डेट हो गया 16, तो कल से जो जो एक्शन होने का है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो कल जो डेट है सेवनटीन्थ, सेवनटीन को एम के एग्जिम करके एक कंपनी है जो Bonus देने वाली है, और Bonus कितना है भाई, तो वन is to to का Bonus है। ये बेसिकली कंपनी करती क्या है, तो बेसिकली अगर इसका आप काम देखोगे तो ये क्लॉथिंग सेक्टर में है, इसका जैसे कॉस्मेटिक का डिस्ट्रीब्यूशन भी है, और इसका जो कंपटीटर हो गया वो है आपका nyka, मान्यवर। अगर इस कंपनी का फंडामेंटल देखेंगे तो ये कंपनी स्मॉल कैप में आती है। इसका मार्केट कैप है 442 करोड़ का, मतलब बेसिकली है ये स्मॉल कैप की कंपनी। अर्निंग पर शेयर है इसका 6.18, ठीक है। अगर सेक्टर का इसका पी देखा जाए तो 26.59, मतलब एक रुपया आपको कमा के देने के लिए ये 26 रुपया आपसे ले रहा है। सेक्टर का इसमें पी है जो 67.64, तो उस हिसाब से सेक्टर पी के हिसाब से देखा जाए तो इसका पीई सही है। अब कंपनी में Bonus है वन इज टू टू का। अब कंपनी का रिटर्न हम लोग अगर देखेंगे तो इसका रिटर्न आपका है, जैसे देखो हम थ्री ईयर लॉन्ग टर्म से अगर देखते हैं तो थ्री ईयर में इसका रिटर्न है आप इक्कीस सौ परसेंट, इक्कीस सौ परसेंट थ्री ईयर्स में, तो उतना बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया यहाँ पे रिटर्न मिल जाता है। उसके बाद एक साल में अगर इसका रिटर्न देखेंगे तो 93% का है, एक साल का रिटर्न भी काफ़ी यहाँ से बढ़िया है, 93% का है। उसके बाद इसका जो रिटर्न है अगर देखेंगे थ्री मंथ का, तो थ्री मंथ में 45%, वन डे का अगर देखते हैं तो आज का ट्रेडिंग सेशन में ये 1.83% डाउन में रहा। वीकली अगर इसका देखें हम तो 13% का, 13.71 का इसमें ग्रोथ। तो कल इसका बायबैक, एक और अगला शेयर जो है धर्मपुर शुगर मिल्स, ये कल बायबैक करने वाली है। तो कल एम के एग्जिम और धर्मपुर शुगर मिल में दो कंपनी में corporate action होने वाला है, एक में Bonus और एक में बायबैक का। तो बायबैक तो आप जानते हो कंपनी खुद अपना शेयर बाजार से वापस खरीदते है। उसके बाद, उसके बाद आपको नाइनटीन्थ जनवरी को टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज का नौ रुपये का पर शेयर dividend मिलने वाला है। उसके बाद एच सी एल टेक्नोलॉजी, देखो अभी dividend मिलेगा सबको, इसलिए मिलेगा कि सब कंपनी का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आ रहा है, उसमें जिसका जैसा प्रॉफिट होता है उस बेसिस पे कंपनी dividend अनाउंस करती है। उसके बाद ट्वेंटी सेकेंड जनवरी को तीन रुपये का dividend है पर शेयर, जो मास फाइनेंशियल सर्विसेज दे रही है। तो इस ये सब में आप दिमाग लगा सकते हो। अगर जो dividend बहुत लोग लेने के लिए परेशान रहते हैं तो वो इनका मिलेगा, और अगर आपके पास है ये स्टॉक तो उसको बेचना नहीं है, क्योंकि इसका dividend आप उठा लो। उसके बाद एंजल वन का है dividend, तो ये भी बारह रुपया सात पैसा पर शेयर देगी ट्वेंटी थर्ड जनवरी को। बुकिंग डेट जो होगा ट्वेंटी थर्ड जनवरी को। उसके बाद विप्रो ने जैसा रिजल्ट के बाद अनाउंस किया था वन रुपीज़ पर शेयर, तो इसका ट्वेंटी फोर्थ को रिकॉर्ड डेट होगा। तो ट्वेंटी फोर्थ को विप्रो का जो भी विप्रो का जो भी है वो आप रखो। विप्रो का लॉन्ग टर्म जो टारगेट है वो जैसे अभी तो ये पाँच सौ पचास के आसपास जाएगा धीरे धीरे करके आराम से, लेकिन लॉन्ग टर्म ये छः सौ सात सौ आराम से जाएगा। तो होल्ड करो इसको, बहुत लोगों के पास है, उसको आराम से रखिए, लंबा इसमें फ्यूचर है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। उसके बाद जो इस मंथ का है वो दो और डेट में corporate action होने वाला है। जो फिलिप्स कार्बन ब्लैक वो पाँच रुपये का, साढ़े पाँच रुपये का वो आपको देने वाली है। उसके बाद एक आखिरी जो कंपनी है सीमेंस, वो आपको दस रुपये का dividend देने वाली है, वो थर्टीथ जनवरी को। तो यही है इस मंथ का corporate action. और अब अगर आपको ज़्यादा दिमाग लगाना है तो dividend के लिए बहुत ज़्यादा कूदना नहीं है किसी स्टॉक पे। अगर है आपके पास तो अच्छा है, अगर लेना चाहते हो तो ये दो कंपनी आपका सही दिख रहा है। फिर ये बाईबैक में आप धर्मपुर शुगर मिल्स में दिमाग लगा सकते हो, एम के एग्जिम में वन इस टू टू का देख सकते हो। कंपनी अच्छा है, कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा जा रहा है।